ब्राजीलियन जॉइवीट ये प्लांट एक लैविश और और्नमेंटल प्लांट है ब्राजीलियन जॉइवीट प्लांट लियुज आपनेंटल बोटो मिलते हैि तशिपने चु उप्लाम प्लांट आयव कोता है है इस प्लांट की जो हाई टीन मीटर से भी ज़ादा लंबी हो जाती है इस प्लांट की स्टेमी आप देकर रहे हैं इसकी कलर की जो रेंज है वो रैड, ग्रीन, परपल में आपको आराम से दिख जाएंगी जो इस प्लांट की जुविनाईल लीज्स होती हैं वो एडल्ट लिफ से जादा ब्यूटिफुल लगती हैं इस प्लांट को आप शेडी एरिया में रखेंगे तो भी ये इसली ग्रो हो जाएगा और आप डेरिक संलाइट में रखते हैं तो इसके पत्ते जल जाएंगे अगर विंटर्स की बात करें तो विंटर्स में आप इसको डेरिक संलाइट में रख सकते हैं आपको ये किसी भी नर्सरी में एजली मिल जाएगा मैंने अपने प्लांट्स की गुड़ाई की एक साइक्लिंग बनाई हुई है जैसे कि हर 10 डेज के बाद मैं गुड़ाई कर देती हूँ आज भी मैंने को इसकी गुड़ाई करने की बट मैं आपको ये बताना चाती हूँ कि गुड़ाई करते वक्त इस प्लांट के साथ किस तरीकी से टील करना है जो आप गुड़ाई करते हो बागी प्laan'ts में वो गुड़ाई आप 2-2 इंच तक आराम से कर देते हैं आपको इस प्laan't की जो गुड़ाई करनी है वो बहुत जादा हाश हाथों से नहीं करनी क्योंकि बाकी हमारे plants होते हैं युकि जो roots होती है वो बहुत ज tender होती है वो बहुत sout होती थिन होती है और बहुत soft होती है तो आपको क्या करना है बड़े अराम से सिस्फ ऊपर ऊपर ही आप उसके गुड़ाइ कर दोगे उतना इस leaf lab के लिए sufficient होगा कई बार हम क्या करते हैं जो हमारे प्लांट्स की ड्राय लीव सोती है या जैसे इस तरीकी से आपको यह दिखाई दे रहा है यह टूटा हुआ तो हम गया करते हैं पर हम हाथ से तोड़ देते हैं तो आपको हाथ से नहीं तोड़ना आपको क्या करना है सीजर का यूज करना है आपको यह नहीं कि आप तोड़ दोगे अप जैसे इसकी यह खराब है तो यह मैंने इसको कट कर दिया है यहां से यह जो आपको खराब दिख आप इस तरीके से कुल इसको हिल जाती और एयर केता है और एयर गैपने से हमारे प्लांट की जो सॉक्षी ऑना धे वूर प्लांट भी खराब हुएं लगता है यह जानीड एग सैथा इस श। सक्ष시 प्लांट ये जो इंडोर रखा था, तो मैं आपको ये बतारी हूं कि इस दोनों में डिफरेंस या अगर आप आप आउटओर रखते हो और आप इंडोर रखते हो तो इसके जितने भी आपको ये दिख रहे हैं, ये परपल कलर के हो जाएंगे, अगर आप इसको इंडोर प्ल जब भी आप इसको कटिंग से ग्रो करें तो हमेशा 2 इंच से माक्सिमम नहीं होनी चाहिए कटिंग अगर आप जादा लंबी कटिंग लेगे तो जो आपकी कटिंग है वो खराब हो जाएगी और सूख जाएगी तो आपको क्या करना है यह देखिए जिसे मैंने कटिंग लगाई थी यह दो इंच की ही थी बड़ इसकी ग्रोथ अच्छी चल रही है जाकर यहां पर इसके अंदर कोई ड्रेनेश होल भी नहीं है तब भी रहे कितने अच्छे से यह अपनी ग्रोथ कर रहा है प्लांट तो आ आप फर्दर इसके नहीं नहीं प्लांट बना सकते हैं कटिंग से आपको यह मेरा वीडियो कैसे लगा जरूर बताईएगा शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वॉचिंग मैं वीडियो